Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए दोस्तों, उत्तराखंड की महान विभूतियां चैनल पर प्लेलिस्ट है एक, जहां पर हमने उत्तराखंड की समस्त इंपॉर्टेंट जितनी भी महान विभूतियां हैं उनके बारे में टॉपिक दिया हुआ है। पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी के बारे में भी मैंने पहले ही टॉपिक दे दिया था, लेकिन उसमें कुछ की पॉइंट रह गए थे, इसलिए एक नए सिरे से इस टॉपिक को लेकर मैं आपके लिए आया हूं, ताकि आपके जो आगामी परीक्षाएं हैं वहां पर इनसे संबंधित कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो पाए। देखिए दोस्तों, उत्तराखंड की महान विभूतियों की हम बात करते हैं तो बहुत सी महान विभूतियाँ उत्तराखंड में हैं और रही, लेकिन सभी को याद कर पाना असंभव है, उतना हम याद नहीं कर सकते। तो कुछ चुनिंदा महान विभूतियाँ ऐसी या महान व्यक्तित्व ऐसे होते हैं जहाँ से बार बार एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। उन्हीं में से एक महान विभूति हमारी पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी भी हैं, ठीक है। और उत्तराखंड से एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जिनको भारत का सर्वोच्च जो नागरिक सम्मान होता है वो प्राप्त है, भारत रत्न। तो बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन रहेगा आज का, बहुत ही इंपॉर्टेंट की पॉइंट आपको देखने को मिलेंगे इस टॉपिक में। तो चलिए शुरू करते हैं उत्तराखंड की महान विभूतियां पंडित गोविंद बल्लभ पंत, जिनको हिमालय पुत्र के नाम से भी जाना जाता है। तो पहला यहाँ पे आपका पॉइंट बन गया, पंडित गोविंद बल्लभ पंत का उपनाम क्या था, हिमालय पुत्र भी इनको उपनाम दिया गया था। इसके साथ साथ गोविंद बल्लभ पंत को गोविंद बल्लभ महाराष्ट्र भी कहा जाता था, ठीक है, गोविंद बल्लभ महाराष्ट्र भी इनको कहा जाता था, ध्यान रखेंगे। अब बात करते हैं इनके जीवन परिचय की, तो इनका जन्म हुआ था 10 सितंबर अठारह सौ सत्तासी ईस्वी को। जन्म स्थान है खूंट गांव अल्मोड़ा। इनके पिता का नाम था पंडित मनोरथ पंत और पारंपरिक पेशे की बात करते हैं तो वैद्य थे इनके पिता पंडित मनोरथ पंत जी। माता की बात करते हैं तो इनकी माता का नाम था श्रीमती लक्ष्मी पुष्पा। शिक्षा की बात करते हैं तो इन्होंने वकालत की थी उस टाइम पे, ठीक है, यानी कि जो हम बोल सकते हैं प्रारंभिक शिक्षा तो इनके अल्मोड़ा से ही हुई। उसके बाद ये वकालत की शिक्षा लेने के लिए इलाहाबाद गए थे और फाइनली 1909-10 के आसपास इलाहाबाद से इनकी कानून की डिग्री कंप्लीट होती है, ठीक है। पेशे की बात करें तो क्या प्रोफेशन रहा इनका, तो प्रोफेशन में वकील भी थे, राजनेता थे, बहुत मज़े हुए। इसके साथ साथ स्वाधीनता सेनानी भी ये रहे, यानी कि उत्तराखंड में जितने भी महत्वपूर्ण आंदोलन हुए उनमें इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रही, ठीक है। तो जो अभी हम जानेंगे कौन-कौन से ये आंदोलन थे और कहाँ-कहाँ पे पंत जी का विशेष और उत्कृष्ट या उल्लेखनीय योगदान रहा, ये भी हम देखेंगे। तो आपने याद कर लेना। आप बात करते हैं, आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले प्रारंभिक शिक्षा तो इनकी अल्मोड़ा से ही होती है। उसके बाद ये 1905 में इलाहाबाद चले जाते हैं और इलाहाबाद में ये क्या करते हैं, उसमें वकालत, बैरिस्टर बोलते थे उसमें, ठीक है, तो बैरिस्टरी करते हैं ये। और उसके बाद 1909-10 के आसपास इनका कोर्स ख़त्म हो जाता है, यानी कि इनको बैरिस्टर की डिग्री मिल जाती है। और फाइनली देखिए बहुत सी बुक्स में काशीपुर दिया गया है, बहुत सी बुक्स में अल्मोड़ा है, ठीक है। तो हम स्टैंडर्ड बुक्स की तरफ जाते हैं तो स्टैंडर्ड बुक्स में अल्मोड़ा ही बोला है। 1910 में जब वो वकालत कंप्लीट करके आए अल्मोड़ा वापस, तो फिर यहाँ से उन्होंने प्रैक्टिस प्रारंभ कर दी, यानी कि वकालत शुरू कर दी, ठीक है। और जो हमारा काकोरी कांड घटित हुआ था, भारतीय इतिहास में हम पढ़ते हैं ना काकोरी कांड, जिसमें ट्रेन का खजाना लूट लिया गया था, ब्रिटिश खजाना, तो वहाँ पर जो हमारे दोषी पाए गए थे, जो उसमें स्वाधीनता सेनानी या क्रांतिकारी थे, उनका मुकदमा भी पंत जी ने लड़ा था। यानी कि उनके मुकदमे की पैरवी करने वाले व्यक्ति कौन थे? गोविंद बल्लभ पंत जी थे। अब कभी क्वेश्चन आ सकता है कि राज्य के किस व्यक्ति ने काकोरी कांड के जो हमारे अभियुक्त थे या काकोरी कांड के दोषी थे उनके, उनका केस लड़ा था या उनकी पैरवी की थी, तो कौन व्यक्ति था? या बैरिस्टर गोविंद बल्लभ पंत जी थे। ठीक है, इसके बाद देखिए दोस्तों 1910 में इन्होंने जैसे यहाँ पे हाथ डाला बैरिस्टरी में, उसके बाद इनके जीवन में कुछ महत्वपूर्ण यहाँ पर टर्निंग पॉइंट बोल सकते आया कि इन्होंने धीरे धीरे वकालत को बाई करते हुए राजनीति में सक्रिय प्रवेश लेना प्रारंभ कर दिया। तो सबसे पहले हम देखते हैं, अगर पीछे थोड़ा हम जाते हैं फ्लैशबैक में, तो 1903 में ही इन्होंने हैप्पी क्लब की स्थापना कर दी थी जब ये टीनेजर थे। ठीक है, हैप्पी क्लब तभी बना लिया था इन्होंने, क्योंकि देखिए अठारह सौ सत्तासी को उनका जन्म हो रहा है, जब उनका हैप्पी क्लब बना जब मात्र 16 साल के थे हमारे पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी। ठीक है, अब इसके बाद देखिए इनका जो जीवन का अगला पड़ाव आया 1914, कांग्रेस ज्वाइन कर ली थी इन्होंने, क्योंकि कुमाऊं कांग्रेस की स्थापना कब होती है? कुमाऊं में कांग्रेस की स्थापना 1912 में हो जाती है। अब यहाँ पर 1914 में क्या करते हैं पंत जी, काशी नागरिक प्रचारिणी सभा की शाखा के रूप में काशीपुर में प्रेम सभा की स्थापना करते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट, काशीपुर में प्रेम सभा की स्थापना किसने की थी? पंडित गोविंद बल्लभ पंत ने की थी। कब की थी? 1914 में की थी। क्यों की थी ये इंपॉर्टेंट है, इसीलिए ये हम यहाँ पे सीरीज लाए हैं आपके लिए। क्यों की थी ये भी महत्वपूर्ण है। तो देखिए जब 1912 में कुमाऊं कांग्रेस की स्थापना हुई तो इसमें दोनों दल के लोग शामिल थे। कुछ नरम दल के नेता थे इसमें, कुछ गरम दल के थे। गरम दल की बात करें तो मैं हरगोविंद पंत, बद्रीदत्त पांडे जी, चिरंजी लाल साहब, ठीक है, ये सभी गरम दल के नेता थे। नरम दल में हमारे ये आ गए पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी और भी अन्य यहाँ पे नेतागण थे नरम दल में। तो इनमें मतभेद हो गया 1912 में जब कुमाऊं कांग्रेस बनी, तो 1912 के बाद धीरे धीरे इनमें मतभेद होना शुरू हो गया। 1914 आते आते बद्रीदत्त पांडे जी ने क्या किया था, होम रूल लीग की स्थापना कर दी। कुमाऊं में होम रूल लीग की स्थापना कब स्थापित हुई? 1914 में हुई। ठीक है, अब जो कुमाऊं कांग्रेस के व्यक्ति थे, ज़्यादातर लोगों का झुकाव कहाँ हो गया, होम रूल लीग की तरफ हो गया। यानी कि गरम दल के जो हमारे उग्र विचारधारा वाले नेता थे, बद्रीदत्त पांडे, हरगोविंद पंत जी, जो भी इनकी कम्युनिटी थी, इस तरफ ज़्यादा लोग जाने शुरू हो गए। कुमाऊं कांग्रेस कमज़ोर पड़ने लगी। कुमाऊं कांग्रेस का नेतृत्व 1912 में कौन कर रहा था? गोविंद बल्लभ पंत जी कर रहे थे। तो पंत जी ने सोचा भैया ऐसे तो नहीं होगा, लोगों को अपनी तरफ भी आकर्षित करना है या लोगों को अपनी तरफ भी जोड़ना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, होम रूल लीग तो बन चुकी है, तो क्यों ना हम भी अपना एक ग्रुप बना लें या संगठन बना लें फिर से, ताकि लोगों को अपनी तरफ आकर्षित किया जा सके। तो ब्रिटिश हुकूमत की दौर में काशी नागरिक प्रचारिणी सभा की शाखा के रूप में पंडित जी ने क्या कर दिया, काशीपुर में प्रेम सभा की स्थापना कर दी। मतलब बोलते ना जो ब्राह्मण बुद्धि होती है उसका यहाँ पे समुचित उपयोग किया था पंडित गोविंद बल्लभ पंत ने। ठीक है, तो इसीलिए प्रेम सभा की स्थापना हुई थी। ठीक है, ध्यान रखेंगे। इसके बाद देखिए 1916 में कुमाऊं परिषद की स्थापना होती है। कुमाऊं परिषद पे पूरा टॉपिक है चैनल पे, आप देख सकते हैं। ठीक है, कुमाऊं परिषद की स्थापना हुई अल्मोड़ा में।
और कुमाऊं परिषद क्यों बना था? तो कुमाऊं परिषद की स्थापना इसलिए की गई थी क्योंकि जो उसमें हमारी कुमाऊं कांग्रेस थी 1912 में स्थापित या 1914 में स्थापित होम रूल लीग या हमारी काशीपुर की प्रेम सभा, ये हमारे जो क्षेत्रीय मुद्दे थे उनको राष्ट्रीय स्तर तक नहीं ले जा पाते थे। यानी कि ये जाते थे जो हमारे कांग्रेस के अधिवेशन हो रहे थे वहाँ पे, कांग्रेस अधिवेशन में ये सभी पार्टिसिपेट करते थे बड़े बड़े लीडर्स यहाँ के, लेकिन इनकी बोलने की बारी कभी आती नहीं थी। वहाँ पर अन्य प्रांतों के जो संभा संभाषीय नेता आते थे वो बहुत अच्छे से वहाँ पे अपनी समस्याओं को रखते थे, अपने क्षेत्रीय समस्याओं को, लेकिन ये लोग नहीं रख पाए कभी भी। तो इसीलिए क्या हुआ, इन लोगों ने आपस में डिसाइड किया भैया जो हमारी क्षेत्रीय समस्याएं हैं, जैसे कि जंगलात से संबंधित समस्याएं, हमारी वन वाली समस्याएं, इसके साथ साथ हमारी कुली बेगार वाली समस्या है, इसके लिए क्यों ना हम अपना एक संगठन बनाएं, लोकल ऑर्गेनाइजेशन। तो इसीलिए कुली जो हमारी कुमाऊं परिषद है इसकी स्थापना होती है 1916 में। और फाइनली कुमाऊं परिषद की स्थापना के बाद जो इसके अधिवेशन होते हैं 17, 18, 19, 20 में, तो इन्हीं की देन है दोस्तों जो उत्तराखंड की धरती से कुली बेगार प्रथा अंत हो जाता है। 1920 का जो अधिवेशन हुआ था वहीं पे ये कुली बेगार प्रथा उन्मूलन प्रस्ताव लाया गया था और जिसके तहत 1921 में सरयू नदी पर 14 जनवरी मकर संक्रांति के दिन क्या होता है, कुली बेगार प्रथा को मतलब एक हिसाब से अनौपचारिक रूप से समाप्त कर दिया जाता है। औपचारिक रूप से समाप्त नहीं होती कुली बेगार प्रथा उस दिन। उस दिन हमारा क्या होता है, एक हिसाब से श्री गणेश आरंभ हो जाता है कुली बेगार प्रथा के रूप में, मतलब कुली बेगार जो प्रथा थी उसके लिए एक प्रत्यक्ष आंदोलन शुरू हो जाता है वहाँ से, ठीक है। और अनौपचारिक रूप से कुली बेगार प्रथा समाप्त भी हो जाती है 1921 14 जनवरी बागेश्वर सरयू नदी के तट पर, ठीक है। तो कुमाऊं परिषद के गठन में भी महत्वपूर्ण भूमिका रही पंडित जी की। इसके बाद देखिए 1921 में गांधी जी के बुलावे पर यह असहयोग आंदोलन के माध्यम से राजनीति में आ गए, यानी कि ये सबसे महत्वपूर्ण ईयर रहा था हमारे पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी के लिए। 1921 में मतलब जो इनका प्रोफेशन था बैरिस्टरी ये कर रहे थे, वकील वकालत करते थे। इन्होंने बोला भैया देश को आज़ादी दिलानी है तो छोड़ो इस चीज़ को। असहयोग आंदोलन चल रहा था, गांधी जी का बुलावा आया, पंत जी उस समय बहुत ही प्रखर बुद्धि के थे और बहुत ही ज़्यादा युवा जोश था उनके अंदर, तो गांधी जी के आमंत्रण पर चले गए भैया, स्वाधीनता आंदोलन में कूद गए और यहीं से इनका राजनीतिक करियर शुरू हो गया। इसके दो साल बाद 1923 में पंत जी स्वराज पार्टी के टिकट पर उत्तर प्रदेश विधान परिषद हेतु निर्वाचित हुए, ठीक है। तो यहाँ से राजनीतिक करियर भी इनका शुरू हो जाता है। उसके बाद 1927 में उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष बनते हैं 1927 में। इसके बाद 1928 का जो साल आता है, साइमन कमीशन का विरोध हो रहा था पूरे देश में, लाला लाजपत राय को हमने खो दिया जो लाठी प्रहार हुआ, और ऐसे रिहर्सल हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू लोग भी कर रहे थे, तो वहाँ पर भी लाठी चार्ज करवा दिया था पुलिस वालों ने। और बोला जाता है कि उसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू की पूरी रक्षा किसने की थी, पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी ने की थी। पंत जी को इतनी लाठियाँ पड़ी थी उसमें नेहरू जी को बचाने के लिए कि जीवन पर्यंत फिर हमारे जो गोविंद बल्लभ पंत थे वो अपनी गर्दन सीधी कर ही नहीं पाए।
खुद अपनी पुस्तक में जवाहरलाल नेहरू ने इसका जिक्र किया हुआ है कि एक छः फुट का आदमी मुझे बजाता रहा और लाठियां अपने शरीर पर खाता रहा, ऐसा बोला गया उनके द्वारा पुस्तक में, ठीक है। इसके बाद 1931 का वर्ष महत्वपूर्ण है। इनका एक पंत प्रतिवेदन नाम से रिपोर्ट आती है जो कि राज्य के भूमि सुधारों पर आधारित था। तो भू सुधार जो हुए थे या भू बंदोबस्त, उन सुधारों पर आधारित पंत प्रतिवेदन रिपोर्ट आई थी, ठीक है। कब आई थी, बहुत महत्वपूर्ण है, 1931 में आई थी ये रिपोर्ट, इंपॉर्टेंट ईयर है, याद रखना है, क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से सीधे। इसके बाद देखिए 1934 में अखिल भारतीय संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष बनते हैं ये। और इनके अगर मैं राजनीतिक गुरु की बात करूँ तो गोविंद वल्लभ पंत जी के राजनीतिक गुरु कौन थे, गोपाल कृष्ण गोखले थे। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ ना, गोविंद वल्लभ पंत जी उदारवादी या नरम दल या उदार विचारधारा वाले व्यक्ति थे, ठीक है। यानी कि कांग्रेस का जो नरम दल था, नरम दल में जो भी व्यक्ति रहते थे उन्हीं की विचारधारा को फॉलो किया था हमारे पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी ने भी। गोपाल कृष्ण गोखले की भी मैं बात करूँ तो ये भी हमारे नरम विचारधारा वाले व्यक्ति थे, ठीक है। भारत में अगर गर्म विचारधारा या गर्म दल वाले व्यक्तियों की बात होती है तो हमेशा तीन नाम उभर कर आते हैं, ठीक है। कौन कौन नाम आते हैं, बाल, ठीक है, लाल, बाल और पाल, ठीक है, लाल, बाल और पाल, यानी कि बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल, ये हमारे गर्म दल के नेता थे, बहुत ही उसमें मतलब टॉप लेवल के बोल सकते हैं कांग्रेस के। तो आपको इतना याद रखना है, पंडित जो गोविंद वल्लभ पंत थे इनके राजनीतिक गुरु कौन थे, गोपाल कृष्ण गोखले थे, और साथ ही ये उदारवादी विचारधारा वाले व्यक्ति थे, ठीक है। अब 1937 के जो प्रांतीय कौंसिल चुनाव हुए उसमें ये क्या हुए, जीत गए, और फाइनली यहीं से बहुत ही एक बड़ा मोमेंट था इनकी लाइफ के लिए कि संयुक्त प्रांत बोला जाता था उसमें उत्तर प्रदेश को, संयुक्त प्रांत के पहले मुख्यमंत्री बनने का श्रेय भी इन्हीं को प्राप्त होता है। यानी कि जैसे उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय कौंसिल के चुनाव आते हैं ना, चुनाव होते हैं और नतीजे आते हैं, तो ये लोग क्या करते हैं फिर अपनी यहाँ पे संगठन बनाते हैं और फाइनली मंत्रिपरिषद खुद की बनती है। और उन्नीस सौ सैंतीस से लेकर उन्नीस सौ उनतालीस तक और 1946 से लेकर उन्नीस सौ चौवन तक ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहते हैं, ठीक है। इसके बाद स्टेट लेवल से ये आगे बढ़ जाते हैं और जनवरी 1955 से लेकर 7 मार्च 1961 तक केंद्र सरकार में ये गृह मंत्री रहते हैं, जो कि गृह मंत्री आप जानते हैं प्रधानमंत्री के बाद सबसे पावरफुल पोस्ट होती है गृह मंत्री की, ठीक है। तो यानी कि 1955 से 7 मार्च 1961 तक ये, मतलब जब तक इनकी मृत्यु नहीं होती, ये केंद्र सरकार में होम मिनिस्टर रहे। तो ये राजनीतिक करियर इनका बहुत ऊपर था, ठीक है। इसके बाद बहुत ही एक महत्वपूर्ण मोमेंट आया इनकी लाइफ में 1957 में 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को इनको भारत के सबसे बड़े सर्वोच्च सम्मान से या सर्वोच्च नागरिक सम्मान से इनको सम्मानित किया गया, भारत रत्न से, ठीक है। और भारत रत्न पाने वाले उत्तराखंड के एकमात्र व्यक्ति हैं अभी तक, बोल सकते हैं उत्तराखंड से एकमात्र व्यक्ति जिन्हें भारत रत्न मिला वो कौन है, पंडित गोविंद बल्लभ पंत। अब यहाँ पर एक प्रश्न ये आता है पृथक राज्य आंदोलन में पंडित जी की भूमिका कैसी थी? ठीक है, जब भी पृथक उत्तराखंड राज्य बनाने की बात आई, पंडित जी ने हमेशा किनारा कर लिया, यानी कि पृथक राज्य बनाने के पक्ष में नहीं थे पंडित गोविंद बल्लभ पंत। कभी भी क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी का रवैया पृथक राज्य के प्रति कैसा था? बिल्कुल उदासीन था। गोविंद बल्लभ पंत जी चाहते ही नहीं थे कि संयुक्त प्रांत से हटाकर एक पर्वतीय या अलग पर्वतीय राज्य को बनाया जाए। ठीक है, तो ये आपने याद रखना है। इसके बाद कुछ अन्य तथ्य देखते हैं पंडित जी के बारे में। तो 1903 में, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, टीनेज में ही इन्होंने अल्मोड़ा में हैप्पी क्लब की स्थापना कर दी थी। और मतलब वही था उसमें टीनेजर जो थे उनके अंदर देश प्रेम का भाव भरना या बोल सकते हैं राजनीतिक चेतना का भाव विकसित करना ही हैप्पी क्लब का काम था। ठीक है, पंत जी का ज़्यादातर टाइम बीता काशीपुर वगैरह में। काशीपुर से बहुत बार चुनाव भी लड़ा इन्होंने, तो काशीपुर में इनकी कर्मस्थली रही और वहीं से सभी चीज़ें प्लान करते थे ये। तो ब्रिटिशर्स ने काशीपुर को क्या बोल दिया? गोविंदगढ़। तो क्वेश्चन बन सकता है कभी, गोविंदगढ़ किस प्लेस को कहा जाता था? तो काशीपुर को ही गोविंदगढ़ कहा जाता था, क्योंकि ये पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी की कर्मस्थली रही थी। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, जो झंडा सत्याग्रह हुआ था उत्तराखंड में, झंडा सत्याग्रह में जो नैनीताल में झंडा सत्याग्रह हुआ या सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय पंत जी ने जो सविनय अवज्ञा आंदोलन को नेतृत्व किया था नैनीताल में, उसी को झंडा सत्याग्रह का रूप दिया गया। सविनय अवज्ञा आंदोलन, देखिए मैं आपको समझाता हूँ यहाँ पे, सविनय जो अवज्ञा आंदोलन था हमारा, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट इसको बोलते हैं। तो इस आंदोलन के तहत अलग-अलग आंदोलन किए गए इसके अंतर्गत। ऐसा नहीं था कि केवल नमक कानून तोड़ना इसके अंतर्गत था। सविनय अवज्ञा आंदोलन के अंतर्गत गांधी जी ने पूरे देशवासियों से यह अनुरोध किया, आप अपने स्तर पे अपने आप कोई आंदोलन शुरू कीजिए। तो इसके अंतर्गत कहीं पे झंडा सत्याग्रह हुआ, कहीं पे विदेशी वस्त्रों की होली जलाई गई, कहीं पे नमक कानून तोड़ा गया, ठीक है, कहीं पे जंगलात के विरोध, यहाँ पे जंगलात के जो कानून थे उनका विरोध हुआ, कहीं पे ब्रिटिशर्स द्वारा जो अन्य भू कानून बनाए गए थे उनका विरोध हुआ। यानी कि भारत में सिविल जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था उसके अंतर्गत विभिन्न क्षेत्रीय आंदोलनों ने जन्म लिया था। वैसे ही उत्तराखंड में उसमें झंडा सत्याग्रह हुआ, नैनीताल में भी हुआ, अल्मोड़ा में भी हुआ। तो नैनीताल में जो झंडा सत्याग्रह हुआ था सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय, उसका नेतृत्व किसने किया? पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी ने किया। और क्वेश्चन कभी ये भी बनेगा कि उत्तराखंड की धरती में सर्वप्रथम सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व करने वाला व्यक्ति कौन था, तो वो हमारा कौन हो जाएगा? पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी। क्वेश्चन जिस हिसाब से पूछेगा एग्जामिनर उस हिसाब से आपने आंसर करना है, ठीक है। अगला देखिए, अब जो पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय, आपको पता है एग्रीकल्चर का बहुत बड़ा विश्वविद्यालय है, इसको पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी के नाम पे रखा गया है, ठीक है। यानी कि पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय का नाम इन्हीं के नाम पर है। बहुत ही महत्वपूर्ण है, अच्छे से इस पॉइंट को याद रखें, ठीक है। और कब से दिया गया पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय को इनका नाम? तो पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय का नाम पंडित गोविंद बल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय किया गया था 1972 में, 1972 में, वर्ष याद रख लें, ठीक है।
अब देखिए कितने स्वाभिमानी थे पंडित जी, हम जान सकते हैं यहाँ पे एक स्टेटमेंट से। न्यायालय में देखिए एक बार ये पैरवी करे थे, किसी का मुकदमा लड़ रहे थे, तो जो जज था उसमें जज हमारा क्या होगा, फिरंगी होगा। तो जज ने इनको बोला भैया खद्दर की टोपी नहीं चलेगी न्यायालय में, आप इसको खोल के आइए अंदर, तब जाके आप यहाँ पे अपना पैरवी कर सकते हैं, अपने जो भी आपका यहाँ पे मुवक्किल है उसकी आप पैरवी कर सकते हैं। तो इन्होंने साफ साफ जज को बोल दिया भैया मैं न्यायालय से तो बाहर जा सकता हूँ लेकिन ये टोपी नहीं उतार सकता। यानी कि पंडित जी ने साफ साफ बोल दिया खद्दर की टोपी हमारा स्वाभिमान है, हमारे देश की पहचान है, ठीक है, यानी कि मैं आउट हो सकता हूँ लेकिन इस टोपी को नहीं उतारूंगा। तो आपने याद रखना है किसका स्टेटमेंट है, कभी क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है, मैं न्यायालय से बाहर जा सकता हूँ लेकिन यह टोपी नहीं उतार सकता, निम्न में से किसका कथन है, पंडित गोविंद बल्लभ पंत, बद्रीदत्त पांडे जी, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन बनेगा, विक्टर मोहन जोशी। तो आपको याद रखना है किसका है ये, गोविंद बल्लभ पंत जी का। गोविंद बल्लभ पंत जी के उल्लेखनीय कार्यों को देखते हुए इन पर दो बार डाक टिकट जारी हुआ। सर्वप्रथम 1965 पर इन पर डाक टिकट जारी किया गया 1965 में, और दूसरी बार 1988 में भी इन पर डाक टिकट जारी किया गया, ठीक है। और एक और महत्वपूर्ण पॉइंट है, देखिए राजभाषा आयोग जो हमने पढ़ते हैं, हिंदी में पढ़ते हैं राजभाषा आयोग, भाषाई आधार पर आधारों पर राज्यों का पुनर्गठन के लिए था ये, ठीक है। राजभाषा जो आयोग था हमारा, और हिंदी से संबंधित भी था ये, जो हमारी राज राजकीय भाषा होगी, ठीक है, या जो हमारी राजभाषा होगी उसमें हम क्या प्रयोग करें, कैसे करें, हिंदी रहेगी अंग्रेजी रहेगी, इसके लिए बहुत ज़्यादा कमेटी वगैरह बनाए गए थे। तो राजभाषा आयोग की समीक्षा के लिए जो भी सिफारिश उनकी आई थी उसकी समीक्षा के लिए यहाँ पर गोविंद बल्लभ पंत जी की अध्यक्षता में संसदीय राजभाषा समिति का भी गठन किया गया था, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण है। उन्नीस सौ सत्तावन में संसदीय राजभाषा समिति का भी गठन हुआ, जिसको पंत समिति भी कहा जाता है। पंत प्रतिवेदन हम पढ़ चुके हैं, भू सुधारों की रिपोर्ट थी 1931 वाली, और यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं पंत समिति। पंत समिति किससे संबंधित है, क्वेश्चन बन सकता है, तो पंत समिति राजभाषा आयोग की सिफारिशों की समीक्षा से संबंधित है, यानी कि हम बोल सकते हैं साफ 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 जो हमारी राजभाषा है उससे संबंधित थी ये समिति, पंत समिति, ठीक है। और जो ये उन्नीस सौ सत्तावन में संसदीय राजभाषा समिति या पंत समिति गठित की गई थी, इस समिति ने अपना प्रत्यावेदन उन्नीस सौ उनसठ में दिया था, 1959 में दिया था, ठीक है। और इस प्रत्या प्रति प्रत्यावेदन या प्रतिवेदन में हमारे गोविंद बल्लभ पंत जी की अध्यक्षता में बनी थी ये कमेटी पूरी। इसने समिति ने ये बोला भैया जो हमारा चला आ रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन ने तो बोल दिया था 1965 तक जो अंग्रेजी भाषा में चल रहा है अभी तक चलने दो, उसके बाद देखेंगे आगे। तो उसी मतलब जो सिफारिशें थी राजभाषा आयोग की, उन सिफारिशों को यहाँ पे खारिज कर दिया था पंत आयोग ने, पंत समिति ने। यहाँ पर जो राजभाषा आयोग की सिफारिशें आई थी ना, ये सिफारिशों की समीक्षा के लिए बनाया गया था। उन्होंने तो हिंदी को बोला था हमारी हिंदी ही होनी चाहिए, लेकिन पंत जी ने यहाँ पे उतना समर्थन नहीं किया, ठीक है।
और फाइनली देखिए दोस्तों, ये गृह मंत्री थे और उसी पद पर रहते हुए सात मार्च उन्नीस सौ इकसठ को ये पंचतत्वों में विलीन हो जाते हैं, यानी कि सात मार्च उन्नीस सौ इकसठ को इनका निधन हो गया, ठीक है। पक्षाघात हो गया था, इनको अटैक पड़ गया था, तो उससे इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। तो ये पूरा टॉपिक था दोस्तों आज पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी के बारे में, और बहुत से महत्वपूर्ण पॉइंट आपको देखने को मिले होंगे इस टॉपिक में, ठीक है। तो एक एक की पॉइंट जो यहाँ पे बताया गया है बहुत महत्वपूर्ण है परीक्षा के लिए, आप अच्छे से उसको याद रखिए ताकि एग्जाम में कोई भी पॉइंट आपका गलत ना हो पाए। साथ ही मैं बोलना चाहूँगा जो उत्तराखंड की अन्य विभूतियाँ हैं उन विभूतियों के रिवीजन के लिए आप परीक्षा वाली पुस्तक का सहारा ज़रूर लें। वहाँ पे बहुत अच्छे से दिया गया है कौन-कौन से हमारे प्रमुख स्वतंत्रता संग्राम सेनानी या राजनीतिज्ञ हैं उसका अलग है, प्रमुख साहित्यकार कौन है उनका अलग है, पर्यावरणविद या जो हमारे पर्यावरण प्रेमी हैं उनके अलग वहाँ पे टॉपिक दिए गए हैं। साथ ही हमारे महिलाओं से संबंधित टॉपिक भी है वहाँ पे कि राज्य की जो प्रमुख महिलाएं हैं उनका भी दिया गया है, ठीक है। तो एक बार रिवीजन जरूर कर लें जिनका भी एग्जाम है अभी आबकारी प्रवर्तन का। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक अच्छे से आप लोग स्टडी करें। ऐसे ही उत्तराखंड की जो अन्य कुछ महत्वपूर्ण विभूतियां हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे, और जितने मैंने दिए हैं पहले उनको आप देख लीजिएगा, ठीक है। गोविंद बल्लभ पंत अगर मैं बोलूँ उत्तराखंड की धरती से एक बहुत महत्वपूर्ण नाम है। राजनीति के क्षेत्र में मैं बोलूँ या स्वाधीनता आंदोलन का जो दौर चला था उत्तराखंड में, असहयोग आंदोलन हो, उसके साथ साइमन कमीशन का विरोध हो, सविनय अवज्ञा आंदोलन हो, उसके बाद हमारा जो भारत छोड़ो आंदोलन होता है उसमें भी महत्वपूर्ण भूमिका रहती है इनकी, पूरी मंत्रिपरिषद इनका त्याग दे देती है, ठीक है, इमरजेंसी लग जाती है। तो बहुत से ऐसे पॉइंट होते हैं, हम सभी चीज़ें पढ़ते हैं उत्तराखंड हिस्ट्री ऑनलाइन कोर्स में, डिटेल में मैंने आपको बताया वहाँ पे, ठीक है। बाकी जितने भी अंदर की पॉइंट थे जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो आज यहाँ पे हमने क्लियर कर दिए। तो जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक अच्छे से आप लोग अपनी स्टडी करें। जितने भी उत्तराखंड से संबंधित टेस्ट सीरीज हैं, उत्तराखंड जीके टेस्ट सीरीज, सामान्य अध्ययन टेस्ट सीरीज, इसके साथ हिंदी की टेस्ट सीरीज, उन सभी का अवलोकन कर लें और नेक्स्ट जो पार्ट आएंगे वो भी जल्दी आपको मिलने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं जल्दी, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय उत्तराखंड।